होई ही वही जो राम रची राखा कोकर तरक बढ़ा वहु साखा राम सिया राम सिया राम जै जै राम नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल ममता वेज में कैसे हैं आप सब तो ये बताने के लिए हर हर महादेव ओम नमसिवाय अवस्य लिखे तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे मासिक शिवरात्री जिसको बोलते जो हर महा की सिवरात्री करते हैं तो उनके लिए चलिए आज मैं बता देती हूँ कि कब है पूजा की वीधी तो मैं ऐसे कई वीडियो में बता चुकी हूँ लेकिन उन लड़कियों के लिए मैं बता दे रही हूँ जो लड़कियां अपना गठवंधन नहीं कर पाई और सा उपाए मासिक सिवरात्री में भी कर सकती हैं तो आप लोगे ने पूछा था कि मासिक सिवरात्री कब है इस महीने में अप्रैल में आप हमें जरूर बताईएगा वीडियो जरूर डालिएगा तो इसलिए मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों के फायदे के लिए और आप लो बडिआटरी के धीन आप जरूर कर ली जेगा तो वह सीवरात्ती कभ है तो इन सभी महत् koşर बातों को हम इस वीडियो में जानेंगे आप बने रहे हैं मेरे साथ मेरे चैनल पर और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकोन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहली बात है कि सिवरात्री जो है इस महीने अप्रेल में 10 अप्रेल को है दीन है सनिवार तो जितनी भी लड़कियां है जो महा सिवरात्री में साधी के उपाए लोगों ने अपने उपाए नहीं किये थे किसी कारण वस छुट गया था वो सभी लड़कियां जाकर अपना पूजा कर लेंगी सिवर जी से अपने मन की बात कहके आएंगी गठ वंधन कर लिजिएगा फूल लेते आईएगा जो उपाय थे मैं थोड़ा सा आपको याद दिला देती हूं उन माँ बहनों के लिए भी बता देती हूं जो नहीं कर पाई वो जाकर सिवर जी से ए इस प्रकार से आप सिवर जी की पूजा अर्चना करके आईएगा और जो एक पत्ते का भी मैं उपाय बताई थी आक का बोलिये उसको या मदार का पत्ता जिसमें नाम लिख के और सटा के ऐसे और फिर उसको रक्षा सुत्र से बांध के और संकर जी को अर्पीत करना था अर्चा, सिवर जी को और उन्हें आमंतृत करना है कि जल्दी से जल्द हमारे घर में आप आएए आपका आगमन हो और हमारे घर में जल्द से जल्द सुभकार्य आरंबो तो इस प्रकार से आप कर लिजिएगा और फूल को लाकर किसी वक्त से वगरा में डाल दीजिएगा धरोहर के तौर पे और जब आपकी मौनकामना पूर्ण हो जाएगी तो आप उसको पूछते हैं आप लोग कि हम क्या करेंगे तो आप उसको रखे ही रहेगा उमु अगरा ले लिजिएगा और बेलपत्र कम से कम एक ग्यारा ले लिजिएगा चंदन रोली पूस्प सब लेकर जाएगा अक्षत जरूर लेकर जाएगा और सिव जी की पूजा अर्चना करिए उनसे जिद करिए मन ही मन उनसे सभी अपनी बाते कह कर आईए तो इस परकार से आप पूजा अर्चना जरूर करिएगा सिवरात्री को और 10 अपरेल को पड़ा है और हर मास की सिवरात्री को मैं आपको याद दिलाते रहूंगी आप लोग बोलते हैं कि कब है तो आप हमें जरूर बताईएगा तो इस परकार से में बताते रहूंगी और आप अपना उप के और क्रिद्धे नहीं बिल्कूल मतता तो आसा करते हैं कि हमारी बहुनों को सबीी बाते समझ में आगई होंगी लेकिन गठ बंधन मा को और बहन को नहीं करनी है केवल लड़कियों को करनी है तो आप गठ बंधन भी जरूर कर लीजिएगा तो इस प्रकार से आपको करना है मैं गठ बंधन करके भी दिखाई हूँ कि कैसे करनी है तो आप चेक आउट करिएगा और उसी प्रकार से करके और हमेसा मुस्कूराते रहें